जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट फाइन होंगे। देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग जो है झारखंड उत्पाद सिपाही के सैलरी के बारे में बात करेंगे कि आपको प्रति मंथ इन हैंड सैलरी क्या देखने को मिलती है, एक्स्ट्रा सैलरी आपको क्या मिलता है, डिडक्शन कितना आपका होता है और साथ साथ आपके सैलरी में इंक्रीमेंट से रिगार्डिंग भी बात करेंगे कि साल में कितनी बार आपकी सैलरी बढ़ती है और कितना बढ़ता है। देखिए, यूट्यूब पे आप सैलरी से रिगार्डिंग सर्च मारिएगा तो काफी तरह के आपको वीडियो देखने को मिलेंगे, कोई कुछ बता रहा, कोई कुछ बता रहा। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपको झारखंड उत्पाद सिपाही की जो है फर्स्ट टाइम वैकेंसी इस तरह से देखने को मिल रही है, तो आपको सैलरी के बारे में जानना बहुत आवश्यक है। और एक चीज और आपको जानना चाहिए कि झारखंड सिपाही, झारखंड उत्पाद सिपाही दोनों के सैलरी में आपको अंतर देखने को मिलेगा, क्योंकि दोनों का बेसिक पे अलग-अलग है। तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको सारा कुछ एक-एक चीज समझ में आएगा और आपका मोटिवेशन भी काफी स्ट्रांग होगा। तो देखिए, झारखंड पुलिस के सैलरी के बारे में बात करें तो देखिए, ये जो है इसका बेसिक 19,900 से 63,200 तक जाता है। मतलब कि आपकी बेसिक इतनी सी चालू होगी और 63,200 तक जाएगी। जबकि सिपाही की सैलरी जब आप देखिएगा तो उसका बेसिक जो है 21,700 से चालू होता है, 21,700 से और 69,100 रुपया तक जाता है। तो इसीलिए जो है सैलरी में अंतर देखने को मिलता है। तो चलिए आगे से बढ़ते हैं। ये जो है लेवल 2 की नौकरी है और सिपाही की जो नौकरी है झारखंड सिपाही, वो लेवल 3 की नौकरी है, इसीलिए सैलरी में अंतर देखने को मिलता है। तो सब कुछ अंतर है। डीए जो देखिए आपको आज की डेट में 42% चल रहा है। डीए मतलब डियरनेस अलाउंस, महंगाई भत्ता। ये जो है पहले सेंट्रल में इंप्लीमेंट होता है, फिर जो है आपको स्टेट गवर्नमेंट इसको इंप्लीमेंट करती है। तो अभी जो है 42% चल रहा है और बहुत जल्द जो है 46% भी देखने को मिलेगा और ये साल भर में 2 बार बढ़ता है। ठीक है, आगे हम लोग बात करेंगे इंक्रीमेंट वाले सेक्शन में कि कब कब आपकी सैलरी बढ़ती है। तो 42% आपका डीए है और आपका डीए जो है ये बेसिक पे लगता है। 19,900 जो आपका बेसिक है इसी पे आपका डीए लगता है। तो 19,900 का 42% निकालिएगा तो अस्सी सौ अंठावन रुपया आपका डीए बनता है। ठीक है, और उसके बाद से देखिए एचआरए, एचआरए भी जो है आपको मिलता है, 2-3 तरह के एचआरए मिलता है। एक तो आपका 9% है, मिनिमम 9%, 18% और एक 27% भी है। तो 27% आपको एचआरए झारखंड में कहीं देखने को नहीं मिलता है, ये मेट्रो सिटी के लिए होता है। आपका एचआरए जैसे कि आप रांची उची साइड में हैं तो आपका एचआरए जो है 18% के आसपास देखने को मिलता है। तो हम लोग इस 18% एचआरए लेके चलेंगे।
और ये जितना सारा आप देख रहे हैं वो सबको सब कुछ जो है आपके बेसिक पे लगता है, ठीक है। और ये बेसिक साल भर में एक बार बढ़ता है, इंक्रीमेंट सेक्शन में हम लोग बात करेंगे, जिसकी वजह से आपकी सैलरी लगातार बढ़ती रहती है, हर साल बढ़ती रहती है। तो 9% 18% आपका बेसिक पे लगेगा, तो 19,900 में 18% आप निकालिएगा तो तीस सौ बयासी रुपया आपको एचआरए देखने को मिलेगा। 18% मैंने एचआरए लिया है। उसके बाद से देखिए आपका टीए जो है, टीए आपको मिलता है ट्रेवलिंग अलाउंस, तो ये सभी को नहीं मिलता है। ट्रेवलिंग अलाउंस कुछ लोगों को मिलता है जो ट्रेवल वगैरह इधर से उधर करते हैं, उनको जो है देखने को मिलता है। तो ट्रेवल अलाउंस भी जो है आपको बारह सौ अठहत्तर रुपया ट्रेवल अलाउंस देखने को मिलता है। तो ये आप लोग सैलरी में न मान के चलिए, किसी किसी को मिलता है, किसी किसी को नहीं मिलता है। जब आगे जो अब आपका ग्रॉस सैलरी निकालेंगे तो इसके बारे में और थोड़ा सा हम लोग चर्चा कर लेंगे, ठीक। उसके बाद से मेडिकल अलाउंस, मेडिकल अलाउंस हजार रुपया सभी को प्रति मंथ दिया जाता है, बस हजार रुपया। अगर आपका तबीयत खराब होता है, आपके फैमिली वाले को तबीयत खराब होता है किसी का भी, तो उसके इलाज के लिए जो है आपको हजार रुपया प्रति मंथ दिया जाता है। फूड अलाउंस खाने के लिए जो है आपको दो हजार रुपया का भत्ता मिलता है, ठीक। तो ये टोटल आपका सैलरी के रूप में मिलता है जो हर किसी को मिलता है प्रति मंथ। लेकिन इतना आपकी सैलरी जो दिख रही है ये टोटल आपकी सैलरी नहीं है, इसमें से कुछ डिडक्ट भी होता है। डिडक्ट में आपको ज्यादा कुछ नहीं होता है, आपका जीपीएफ कटता है। आपको भी पता है कि 2004 में जो है आपका सभी का पुराना पेंशन बंद हो गया था। पुराना पेंशन मतलब सभी को जीपीएफ पहले मिलता था 2004 के पहले, मतलब 2004 तक। उसके बाद से जो है एनपीएस इंप्लीमेंट हुआ, तो एनपीएस भी जो है झारखंड में 2022 में बंद हो गया और फिर जो है पुराना पेंशन इंप्लीमेंट हो गया। तो पुराना पेंशन मतलब कि जीपीएफ आपका कटता है। तो जीपीएफ जो है आपके बेसिक पे का मिनिमम 6% आप कटा सकते हैं, मैक्सिमम तो आप कितनों कटा सकते हैं। तो ये अपने से कटाया जाता है। आप एक एप्लीकेशन के माध्यम से जो है आप लिख दीजिएगा कि हाँ हमारा जीपीएफ 10% 12% कटे, तो उसमें मिनिमम आपका जीपीएफ 6% कटता है, ठीक। और ये जो है आपको पेंशन के रूप में लास्ट में जब आप रिटायर्ड होते हैं तो ये चीज देखने को मिलता है। तो आप, मैंने 6% मिनिमम लिया है, आप जितना चाहे ले सकते हो। तो 6% जीपीएफ मतलब आपका ग्यारह सौ चौरानवे रुपया कट जाता है। और जीआईएस एक टैक्स है, ये भी आपका 30 रुपया कटता है। प्रोफेशनल टैक्स है 100 रुपया कटता है, और कुछ एक्स्ट्रा फेक्स्ट्रा भी जो है कटता है। मैंने टोटल 1500 से 2000 लिया है कि आपका जो है सैलरी से कट जाता है। अब इसमें भी जो है मैंने एक दो चीजें छोड़ दिया है, जैसे कि आपको वर्दी धोने के लिए अलाउंस मिलता है, कुछ और भी तमाम दो तीन छोटे बड़े सौ दो सौ पचास रुपया इस तरह से अलाउंस मिलता है, तो उसको मैंने नहीं लिखा है, ठीक। अब देखिए मैंने आपका सब कुछ लिख दिया है, कितना सैलरी मिलता है आपका बेसिक 19,900, उसके बाद से जो है आपका डीए तिरासी सौ अंठावन रुपया, उसके बाद आपका एच आर ए पैंतीस सौ बयासी रुपया, टीए जो है बारह सौ अठहत्तर रुपया, ये भी किसी ना किसी को मिलता ही है।
मेडिकल जो है एक हजार रुपया, फूड अलाउंस जो है दो हजार रुपया। टोटल आप जोड़िएगा तो आपका आएगा छत्तीस हजार एक सौ अठारह रुपया। आपका टोटल सैलरी जो है इतना बनता है छत्तीस हजार एक सौ अट्ठारह रुपया। जब आप ज्वाइन करिएगा तो इसमें आपको एच आर ए देखने को नहीं मिलेगा, ट्रेनिंग वगैरह में एच आर ए आपको नहीं मिलता है, कुछ एक दो और भत्ते नहीं मिलते हैं। लेकिन जैसे आप ट्रेनिंग खत्म करते हैं उसके बाद छत्तीस हजार एक सौ अट्ठारह रुपया मिलेगा, लेकिन इतना आपके अकाउंट में सैलरी नहीं आएगा। आप इसमें से पंद्रह सौ रुपया और घटा दीजिए, क्योंकि पंद्रह सौ रुपया जो है आपका कट जाता है, तो पंद्रह सौ रुपया घटा दीजिएगा तो आपका इन योर अकाउंट सैलरी हो जाए। तो आपके अकाउंट में सैलरी जो है चौंतीस हजार छह सौ अठारह रुपया देखने को मिलेगा यदि आपको आप ये चारे ले रहे हो तो। तो इतना आपका सैलरी जो है आपके अकाउंट में मिलता है। अगर बारह सौ अठहत्तर रुपया हम लोग टीए भी घटा दें तब भी जो है आपका बत्तीस हजार के आसपास सैलरी आपका बनता है। तो आपका अकाउंट में सैलरी ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग के बाद जो है चौंतीस हजार छह सौ अठारह रुपया देखने को मिलेगा। पहले ये सैलरी थोड़ा सा कम था क्योंकि आपका डीए जो है अड़तीस परसेंट देखने को मिलता था, लेकिन अभी चार परसेंट बढ़ गया है और चार परसेंट बढ़ने वाला है, छियालीस परसेंट होने वाला है, तो आपका जो है सैलरी बढ़ जाएगा। ठीक है, तो अभी आपके अकाउंट में कितनी सैलरी मिलेगी, चौंतीस हजार छह सौ अठारह रुपया। तो देख लो, यदि आप उत्पाद सिपाही ज्वाइन करते हो तो आपको इतनी सैलरी मिलेगी, लेकिन ठहरो इतना ही सैलरी नहीं है, आपको एक्स्ट्रा चीजें भी मिलती है, उसके बारे में भी हल्का फुल्का चर्चा कर लें। एक्स्ट्रा रूप में जो है आपको वर्दी, यूनिफॉर्म जो आप पहनते हैं, जैसे यूनिफॉर्म हो गया, यूनिफॉर्म अलाउंस जो है आपको चार हजार रुपया देखने को मिलता है। ठीक है, और इसके साथ साथ जो है आपको बोनस तौर पे भी, जैसे दिवाली में आपको बोनस भी कुछ रुपया मिलता है, तो एक्स्ट्रा रुपया आपको ये सैलरी देखने को मिलता है। साथ साथ जो है आपको तेरहवें मंथ की सैलरी भी मिलती है। मतलब कि नॉर्मली तो जैसे कि आपको बारह मंथ की सैलरी मिलती है, लेकिन आपको मार्च महीना में जो है एक महीना का एक्स्ट्रा सैलरी मिलता है, तो उसको कहाँ छोड़ोगे, उसको भी तो जोड़ोगे, तो वो भी जो है लगभग चौंतीस हजार बन रहा है, तो लगभग चौंतीस पैंतीस हजार इसमें जो है आपका ए, क्या बोलते हैं जीपीएफ नहीं कटता है। पैंतीस हजार के आसपास जो है एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है आपके मार्च के मंथ में। तो एक्स्ट्रा रुपया आपकी सैलरी क्या हो गई, चार हजार ये हो गया, उसके बाद पैंतीस हजार एक्स्ट्रा एक मंथ की सैलरी हो गई, उसके बाद से जो है आपको बोनस के रूप में भी जो है कुछ पैसा मिलता है, तो ये आपकी एक्स्ट्रा में सैलरी हो गई। मैं वो एक्स्ट्रा की बात नहीं कर रही हूँ जो इधर उधर से पैसा कमाते हैं, ये आपके रियल वाली सैलरी है। एवरेज निकालोगे तो लगभग सैंतीस अड़तीस हजार के आसपास आपकी सैलरी बनती है। तो ये तो जो है आपकी नॉर्मल सैलरी हो गई। इसके साथ साथ कुछ जैसे कि आप इधर उधर ट्रेवलिंग करते हैं तो आपको टीए मिलता है, लेकिन मध्य निषेध अगर आप ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको ये सिस्टम थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। जैसे कि आपका एक जगह पोस्टिंग है, वहां से आठ किलोमीटर दूर जाके आप ड्यूटी करते हैं तो आपको टीए मिलता है, ट्रेवलिंग अलाउंस मिलता है। ठीक है, वो अलग से रहता है, ये अलग है वो अलग है। ये तो आपको हर मंथ मिल रहा है, लेकिन वो अलग चीज होता है, तो ये सभी को नहीं मिलता है, तो इसको हम रहने, रहने देते हैं। अगर सबको जोड़िएगा तो आपका एवरेज लगभग अड़तीस से उनतालीस हजार रुपया सैलरी प्रति मंथ बन जाएगा। तो देख लो, मद्य निषेध यदि आप ज्वाइन करते हो सिपाही के पद पे तो आपका चौंतीस हजार छह सौ अठारह रुपया और एवरेज जोड़ोगे तो आपका अड़तीस उनतालीस हजार के आसपास सैलरी बनेगा। तो इतनी आपकी सैलरी बनती है, ठीक, अच्छे से समझ गए। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपकी सैलरी प्रति मंथ किस तरह से बढ़ती है और कब कब बढ़ती है। तो देखिए, सैलरी इंक्रीमेंट जो है आपका तीन टाइम होता है, साल भर में तीन बार बढ़ता है। तीन बार आपकी जो है सैलरी बढ़ती है। एक बार तो आपकी इंक्रीमेंट लगती है, इंक्रीमेंट उन्नीस हजार नौ सौ, यही ना बढ़ते बढ़ते जो है तिरसठ हजार दो सौ चला जाता है, इसी में इंक्रीमेंट लगती है। कभी दो परसेंट, कभी तीन परसेंट, कभी ढाई परसेंट, साल में एक बार आपकी इंक्रीमेंट लगती है, ठीक है। जो आपके उन्नीस हजार होगा, फिर उसके बाद से बीस हजार दो सौ हो जाएगा, उसके बाद बाईस हजार, उसके बाद तेईस हजार, जैसे जैसे जितनी जितनी परसेंट बढ़ेगी। और यही जब बढ़ती है तो आपकी सैलरी टोटल बढ़ती है, क्योंकि इसी पे जो है आपका H R A, D A, जो भी सारे अलाउंसेज है सब कुछ लगता है, ठीक है। तो साल में एक बार आपका इंक्रीमेंट लगता है और साल में दो बार आपका डीए बढ़ता है। हर छः छः मंथ पे जो है आपका महंगाई भत्ता बढ़ता है। पहले अड़तीस था, अब बयालीस हुआ है, फिर छियालीस भी होगा, छियालीस के बाद फिर आपको पचास देखने को मिलेगा या आपको उनचास देखने को मिलेगा। तो यही जो है बढ़ता है आपका। तो साल में दो बार आपका डीए बढ़ता है, एक बार इंक्रीमेंट बढ़ता है। तो इस तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि झारखंड उत्पाद सिपाही का जो है कितना सैलरी बढ़ता है और किस किस तरह से बढ़ता है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा भी यदि आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन क्यूरी बन रहा होगा तो आप लोग पूछ लीजिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले कोई नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।